Welcome back everyone. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं फैमिलीज़। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हमें उसकी जो सिंबल यूज़ होते हैं उनके मीनिंग पता होने चाहिए कि कौन सा सिंबल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। Now let's start. Some technical description of a typical flowering plant. जो बहुत सारे मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स यूज़ किए जाते हैं flowering plants को डिस्क्राइब करने के लिए। अब उसका डिस्क्रिप्शन कैसे होना चाहिए, ब्रीफ होना चाहिए, सिंपल होना चाहिए और साइंटिफिक लैंग्वेज यूज़ होनी चाहिए और एक उसको प्रॉपर सीक्वेंस में प्रेजेंट किया होना चाहिए। तो वही various morphological feature are use to describe a flowering plant. The description has to be brief in a simple and scientific language and presented in a proper sequence. The plant is described beginning with its habitat, vegetative character, root, stem, leaves. तो स्टार्टिंग कैसे होती है, पहले उसके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स के बारे में बताते हैं, रूट, स्टेम, लीव्स, फिर उसके फ्लोरल कैरेक्टर्स पे आते हैं, इन्फ्लोरेसेंस, फ्लावर पार्ट। उसके बाद हम बताते हैं उसके फ्लोरल डायग्राम दिखाते हैं कि क्या है फ्लोरल डायग्राम और फ्लोरल फॉर्मूला। तो ये चीज़ें हमें ध्यान रखनी होती है किसी भी जब हम प्लांट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं या उसके बारे में बता रहे हैं कि वेजिटेटिव करेक्टर्स बताओ उसके, फिर उसके इन्फ्लोरेसेंस बताओ, फ्लोरल पार्ट बताओ, फ्लोरल डायग्राम बनाओ और फ्लोरल फॉर्मूला बनाओ। अब जो फ्लोरल फॉर्मूला, जैसे हम ये एग्जांपल देखते हैं, ये यहाँ पे दिया गया है ब्रासिकेसी फैमिली का है ये फ्लोरल डायग्राम और फॉर्मूला, ब्रासिकेसी में भी मस्टर्ड के लिए, ठीक है। अब ये जो होता है ये होती है हमारी मदर एक्सिस की पोजीशन क्या है फ्लावर में। सबसे बाहर आते हैं हमारे कैलिक्स, सबसे पहले कैलिक्स को रिप्रेजेंट करते हैं, फिर आता है कोरोला, फिर आते हैं हमारे एंड्रोशियम और फिर आती है सेंटर में हमारी गाइनोशियम, ठीक। तो ये जो प्लस का साइन होता है इसका मतलब होता है कैसी सिमेट्री मिलेगी यहाँ पे, एक्टिनोमॉर्फिक। एक्टिनोमॉर्फिक का मतलब था रेडियल सिमेट्री। अब देखो यहाँ मेल और फीमेल दोनों के साइन मिक्स है तो ये क्या होगा, बाइसेक्सुअल होगा इसका मतलब। कैलिक्स को हम दिखाते हैं के से, कोरोला को दिखाते हैं हम सी से, एंड्रोशियम को दिखाते हैं ए से और गाइनोशियम को दिखाते हैं जी से। तो वही इन्होंने यहाँ पे फ्लोरल डायग्राम यूज़ करते हुए बताया गया है। देखो कैलिक्स है हमारा के से रिप्रेजेंट किया गया, कोरोला को सी से, एंड्रोशियम को ए से और गाइनोशियम को जी से। अगर ये जो बार है ये नीचे है इसका मतलब है कैसी ओवरी है वहाँ, सुपीरियर। अगर ये बार नीचे ऊपर आ जाए तो कैसी ओवरी है, इन्फीरियर, ठीक है। और हमें कोई भी चीज़ दिखानी है कि जो हमारी कैलिक्स सपोज पांच कैलिक्स हैं और वो आपस में फ्यूज़ हैं, तो ऐसे दिखाएंगे कैसी हैं वो, फ्यूज्ड हैं। अगर एक फ्री है तो उसे दिखाएंगे अलग से, वो ऐसे फ्री है, पांच फ्यूज़ हैं और एक फ्री है, तो फ्यूजन दिखाने के लिए हम दिखाते हैं ब्रैकेट में। अब सपोज कैलिक्स और कोरोला आपस में ऐसे हैं, एडहेसन है, तो ऐसे इससे शो करते हैं उनका एडहेसिव नेचर। तो ये सारी इसमें डिस्क्राइब की गई हैं। अब इसकी रीडिंग करेंगे तो समझ आएगा। जैसे यहाँ पे क्या है, ये एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री है, बायसेक्सुअल है, कैलिक्स कितने कैलिक्स हैं, चार कैलिक्स हैं, टू प्लस टू। फिर क्या है, कोरोला, देखो चार कैलिक्स है ना, एक दो तीन चार कैलिक्स। फिर क्या है, कोरोला, कोरोला भी चार है, एक दो तीन चार। दूसरा एंड्रोशियम, एंड्रोशियम कितने हैं, टू प्लस फोर, देखो दो इधर हैं और चार ये हैं, हो गए एंड्रोशियम। और ये कैसी ओवरी है इसकी, बायलोक्यूलर, और कहाँ लोकेटेड है, सेंटर में। तो गाइनोशियम क्या है, सुपीरियर ओवरी, दो मतलब बायलोब है और कैसी है, फ्यूज्ड है। ओ सॉरी, ये ब्रैकेट में दिखाता है क्या है, बायलोब्ड है। तो ये पूरा फ्लोरल डायग्राम हो गया, हम समझ गए और कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। अब इसकी रीडिंग लगाते हैं क्या क्या बताया गया इन्होंने। The floral formula is represented by some symbol. In floral formula B R stands for bracteate. B R का मतलब होता है ब्रैक्टेट कंडीशन। ब्रैक्टेट का मतलब था जहाँ पे दो जो बेस पे थी छोटी लीव्स मिलना, इट्स ब्रैक्टेट, अगर नहीं मिलती तो it's E bracteate. K stand for calyx, C for corolla, P for perianth. Perianth condition वो थी जहाँ पे कैलिक्स और कोरोला डिफ्रेंशिएट नहीं होते थे, जैसे कि लिली में देखने मिला था। A for androecium, G for gynoecium. अब ये जी बार ऊपर है तो सुपीरियर ओवरी, नीचे है तो इन्फीरियर ओवरी, ये मेल का है, ये फीमेल का है और ये बायसेक्सुअल का है। Plus for actinomorphic and percentages for zygomorphic nature. Zygomorphic कौन सी सिमेट्री होती है, बायलेटरल। मैंने बताया था zoology, botany, Z N B, zygomorphic, फिर बी आर है मतलब bilateral symmetry. Fusion is indicated by enclosing the figure. Fusion कैसे दिखाते हैं हम, फिगर को ब्रैकेट में बंद करके। एडहेशन कैसे दिखाते हैं, by line drawn above the symbol of the floral part. जैसे ये दिखाता है, ये क्या दिखा रहा है, एडहेशन दिखा रहा है, ठीक है। अब floral diagram provides information about the number of parts of flower. अब देखो उसमें नंबर का भी पता चल रहा है ना, कितने चार हैं कैलिक्स, तो वही क्या बताता है, नंबर के बारे में बताता है, उनका अरेंजमेंट बताता है और उनकी क्या रिलेशन है दूसरे अपने मेंबर्स के साथ। तो ये सब क्या बताता है हमारा फ्लोरल डायग्राम, ये सब भी बताता है। तो वही diagram provide information about the number of parts of flower, their arrangement and the relation they have with one another. The position of the mother axis with respect to the flower is represented by a dot on the top of the floral diagram. अभी बताया था जो ऊपर डॉट था वो क्या था, पोजीशन थी मदर एक्सिस की, पूरे फ्लावर में, फ्लावर के रिस्पेक्ट में मदर एक्सिस की पोजीशन क्या है उसे दिखाया जाता है डॉट से। अब देखो calyx, corolla, androecium and gynoecium को ड्रॉ किया जाता है। जब हम क्या दिखाते हैं उसका फ्लोरल डायग्राम ड्रॉ करते हैं तो कैलिक्स क्या है, सबसे आउटर मोस्ट था, गाइनोशियम कहाँ आता है, सेंटर में आता है। तो सबसे पहले क्या आता है, कैलिक्स, कैलिक्स के बाद आता है कोरोला, कोरोला के बाद आता है एंड्रोशियम और सेंटर मोस्ट क्या होता है हमारा गाइनोशियम, ठीक है। Floral formula also shows cohesion and adhesion within a parts of the flower and between the whorls. अभी हमने देखा कोहेशन देखने मिलता है, एडेशन देखने मिलता है उसके फ्लोरल पार्ट्स में। जो फ्लोरल डायग्राम है और फ्लोरल फॉर्मूला जो दिखाया गया ऊपर फिगर में, यहाँ 5.20 में किसका है, मस्टर्ड प्लांट का, और फैमिली क्या है उसकी, ब्रासिकेसी फैमिली। ब्रासिकेसी फैमिली में मस्टर्ड प्लांट का फ्लोरल डायग्राम वहाँ पे शो किया गया है। अब हम जो और दूसरी फैमिलीज पढ़ने जा रहे हैं क्या क्या है देखते हैं। हमें तीन फैमिली होती थी हमारी, फैबेसी, सोलेनेसी, लिलिएसी।
स्टार्ट करते हैं फेबेसी। फेबेसी का दूसरा नाम है लेग्यूमिनेसी फैमिली, क्योंकि ये सब फैमिली है लेग्यूमिनेसी फैमिली की, लेग्यूमिनोस। और इसका दूसरा नाम क्या था, पहले क्या बोलते थे, Papilionoideae, a sub family of family Leguminosae. अब हमें पता है लेग्यूमिनोस से क्या समझ आ रहा है, वहाँ क्या मिलेगा, रूट नोड्यूल मिलेगा, और ये पूरे वर्ल्ड में डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो अभी हमने पढ़ा था, देखो जब फैमिली पढ़ते हैं तो सबसे पहले क्या देखते हैं, उसके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स। तो हमने देखा वहाँ ट्री मिलेंगे, श्रब्स मिलेंगे, हर्ब्स मिलेंगे, और रूट कैसे मिलेंगी, रूट नोड्यूल के साथ, क्योंकि क्या है, लेग्यूमिनेसी फैमिली की सब फैमिली है वो। स्टेम कैसी होगी, इरेक्ट और क्लाइंबर। लीव्स कैसी हैं, ऑल्टरनेट। ऑल्टरनेट लीव क्या थी, एक नोड पे एक, एक नोड पर एक। Pinnately compound leaves, pinnately compound कैसी थी, ऐसे, ये पिन्नेटली कंपाउंड थी जैसे कि नीम में देखने मिलती है, सिंपल भी मिलती है। लीफ बेस कैसा होता है, पल्विनेट, स्टिपुलेट, वेनेशन क्या मिलती है, रेटिकुलेट वेनेशन मिलती है इसमें। यहाँ पे दिखाया गया है, एक तो पाइसम सटाइवम के बारे में बताया गया। तो पी किसका पार्ट है, कौन सी फैमिली में आ रहा है पी, फैबेसी फैमिली में। ये क्या है, प्लांट, ये फ्लावरिंग ट्विग उसकी, फिर ये उसकी क्या है, फ्लावर, ये उसके पेटल्स, ये उसका रिप्रोडक्टिव पार्ट, ये कार्पल और ये उसका फ्लोरल डायग्राम। देखो अब इसमें भी आउटर मोस्ट कैलिक्स, फिर कोरोला, फिर एंड्रोशियम और फिर गाइनोशियम। ये क्या है, कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम। अब इसके पास कितने हैं, नौ एक साथ हैं ये नौ, तो इसके अभी हम फ्लोरल डायग्राम देखेंगे वहाँ नौ दिखाए होंगे और प्लस वन एक अलग होगा। तो वही अब फ्लोरल कैरेक्टर्स पे आते हैं। इन्फ्लोरेसेंस कैसी है इसमें, रेसिमोज। रेसिमोज क्या बताई थी मैंने, ray, ray always continue to go forward और मतलब वो कभी टर्मिनेट नहीं होती, तो हमेशा चलती रहेगी रेसिमोज। तो रेसिमोज में हमें कौन सा ऑर्डर देखने मिलता है, एक्रोपिटल। एक्रोपिटल का क्या था, older at the top, new one at the base. तो रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस फ्लावर कैसा है, बायसेक्सुअल है, जाइगोमॉर्फिक मतलब बायलेटरल सिमेट्री, बायसेक्सुअल। कैलिक्स कैसी हैं, सेपल्स पाँच हैं, गैमोसेपेलस हैं, वेलवेट इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन। कौन सी एस्टिवेशन है, वेलवेट इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन। ये सब हमें याद रखना है। देखो ये सब तो फ्लोर फॉर्म से याद रहेगा कि बायसेक्सुअल है, जाइगोमॉर्फिक है, मेन है फिर इन्फ्लोरेसेंस याद रखना कि रेसिमोज है। कौन सी एस्टिवेशन मिल रही है, वेलवेट और इम्ब्रिकेट। अब पेटल्स क्या है, फाइव है, पॉलीपेटालस है, पेप्लिन्यूशियस है, इसके पास क्या है, posterior standard two lateral wings. अब देखो इसके केरला में क्या कौन सी एस्टिवेशन आ गई, वेक्सिलरी वाली, हमने पढ़ा भी था एग्जाम्पल पी वाला। और यहाँ पे वेलवेट और इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन भी आ रही है कैलेक्स में, ठीक है। Keel enclosing the stamen and the pistil, और कील के अंदर क्या आ जाते हैं हमारे स्टेमन और पिस्टल को वो एनक्लोज करके रखती है, और उस एस्टिवेशन को क्या कहते हैं, वेक्सिलरी एस्टिवेशन।
देखो consisting a keel enclosing the stem and pistil, जिसे कहा गया वेक्सिलरी एस्टिवेशन। तो कोरोला में वेक्सिलरी एस्टिवेशन, कैलेक्स में वेलवेट और इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन, पाँच हैं, पाँच हैं, गैमोसेपेलस हैं, पॉलीपेटलस हैं, बायसेक्सुअल जाइगोमॉर्फिक रेसिमोज, ठीक है। अब एंड्रोशियम क्या है, टेन है, डायडल्फस है, एंथीरियर डायथीसियस है, गाइनोशियम ओवरी सुपीरियर है, मोनोकार्पलरी एक कार्पल है, यूनिलोक्यूलर है और बहुत सारी ओव्यूल होती हैं उसके पास और सिंगल स्टाइल है। अब फ्रूट कैसा है, लेग्यूमिनेसी फैमिली की सब फैमिली, तो फ्रूट क्या है, लेग्यूम सीड। अब सीड में वन टू मैनी भी हो सकते हैं और कैसे होगी, नॉन एंडोस्पर्मिक। अब देखो नॉन एंडोस्पर्मिक कहाँ मिलता था, डाइकॉट्स में मिलता था, और रेटिकुलेट वेनेशन भी कहाँ मिलती थी हमें, डाइकॉट्स में। तो हमें क्या पता चल रहा है ये क्या है, ये डाइकॉट के अंदर आता है, ये डाइकॉट है। अब इसका फ्लो फॉर्मूला परसेंट, परसेंट क्या दिखाता है, जाइगोमॉर्फिक, ये बाइसेक्सुअल। कैलिक्स मतलब सेपल पाँच हैं, कैसी हैं, फ्यूज्ड हैं। कोरोला, कोरोला क्या है, one plus two plus two, तो ये हमें इसके इससे पता चल रहा है क्या दिखा रहा है, कौन सी एस्टिवेशन, वेक्सिलरी एस्टिवेशन दिखाता है। सबसे ऊपर पहले क्या आती थी हमारी, क्या है, एक स्टैंडर्ड, दो लेटरल विंग और interior one forming a keel, और अंदर क्या बनाते थे, कील बनाते थे, और उसके अंदर क्या आते हैं, स्टेमन और पिस्टल आते हैं। तो एक होता है हमारा स्टैंडर्ड, दो होती हैं, ये हमारा स्टैंडर्ड, ये हमारी लेटरल विंग और ये हमारी कील। फिर एंड्रोशियम, एंड्रोशियम क्या है, नाइन प्लस वन, अभी बताया था मैंने, टेन है, डायडल्फस है तो नौ आपस में है और एक अलग है। ओवरी कैसी है इसकी, सुपीरियर, और कैसी ओवरी है उसकी, सुपीरियर और मोनोकार्पलरी, ये मोनोकार्पलरी ओवरी, ठीक है। अब इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है इसकी, many plant belonging to the family are the sources of pulses. ज़्यादातर फैमिली जिसमें आती है किसके सोर्स हैं, पल्स के सोर्सेज हैं। ग्राम, अरहर, सेम, मूंग, सोयाबीन, ये सब किसके पार्ट हैं, किसके एग्जाम्पल है हमारी फेबेसी फैमिली के। लेग्यूमिनस है। एडिबल ऑयल में क्या आता है, सोयाबीन, ग्राउंडनट। डाई में क्या आता है, इंडिगोफेरा। फाइबर्स में आ गया सन hemp, fodder, Sesbania trifolium, ornamental lupin, sweet pea, medicine, मुलेठी। अब ये सारे एग्जाम्पल्स हमें याद होने चाहिए और जितनी बार इसे पढ़ोगे उतनी बार ही एग्जाम्पल्स याद होंगे, एक बार पढ़ने में एग्जाम्पल्स याद नहीं होते, जितना रिविजन उतनी बार एग्जाम्पल याद होंगे। Now moving to another family that is Solanaceae. Solanaceae, it is a large family commonly called as potato family. Solanaceae क्या है, बहुत लार्ज फैमिली है जिसे क्या कहा जाता है, पोटैटो फैमिली कहा जाता है। ये वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है ट्रॉपिक, सब ट्रॉपिक और टेम्परेट जोन में। अब जो वेजिटेटिव करेक्टर्स हैं इसके क्या हैं, इसमें भी हर्ब, शर्ब्स और रेयरली स्मॉल ट्रीज मिलते हैं। यहाँ पे ट्री नहीं लिखा है, हर्ब है, शर्ब है और रेयरली स्मॉल ट्रीज हैं। स्टेम, स्टेम कैसी होगी, हर्बेशियस, रेयरली वुडी, एरियल होगी, एरेक्ट होगी, सिलेंड्रिकल होगी, ब्रांच्ड होगी, सॉलिड होगी। तो ये सब क्या है, इसके स्टेम की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं।
अब इधर चलें इसका डायग्राम, तो हम किसका डायग्राम देख रहे हैं यहाँ पे? सोलेनम नाइग्रम। सोलेनम नाइग्रम को कहते हैं मकोई प्लांट। तो यहाँ पे देखो, यहाँ लिखा है Solanum nigrum is makoe plant. और जब हम लिविंग वर्ड पढ़ते हैं तो वहाँ सिर्फ सोलेनम नाइग्रम है, लेकिन ये नहीं लिखा हुआ कौन सा है। तो सोलेनम नाइग्रम क्या होता है? मकोई प्लांट, ठीक है। तो देखो फ्लावरिंग ट्विग, ये इसका फ्लावरिंग ट्विग, बी इसका फ्लावर, ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर, ये स्टेमन्स, ये कार्पल और ये इसका फ्लोरल डायग्राम। फिर से बाहर कैलिक्स, फिर कोरोला, फिर एंड्रोशियम और फिर गाइनोशियम। और ये क्या है इसकी position of mother axis. Now slender थी, सॉलिड थी, सॉलिड और हॉलो भी हो सकती है स्टेम, हेयरी होती है, ग्लैब्रस होती है। अंडरग्राउंड स्टेम किस में देखने मिलती है? पोटैटो में, जिसका नाम है सोलेनम ट्यूब्रोसम। तो पोटैटो का साइंटिफिक नेम क्या है? सोलेनम ट्यूब्रोसम। अब हम चलते हैं इसकी लीव्स। लीव्स कैसी है? Simple, alternate, rarely pinnately compound, exstipulate venation, exstipulate है और वेनेशन कैसी है? रेटिकुलेट। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, एक्स स्टिपुलेट लीव्स कहाँ मिलती है हमें? सोलेनेसी फैमिली में। अब चलते हैं फ्लोरल कैरेक्टर्स। इन्फ्लोरेसेंस सोलिटरी है। सोलिटरी मैंने बताया था जब भी फ्लोरल एक्सिस टर्मिनेट होती है फ्लावर में तो कैसी होती है? सोलिटरी, मतलब अकेले आपको वहाँ पे वो पाई जाएगी, that is solitary condition. Axillary और साइमोज एज इन सोलेनम, और एक्सिलरी और साइमोज किस में देखने मिलती है? सोलेनम में। फ्लावर क्या है? बाइसेक्सुअल है, एक्टिनोमॉर्फिक मतलब रेडियल सिमेट्री। कैलिक्स कितनी है? फिर से फाइव सेपल्स हैं, यूनाइटेड है और परसिस्टेंट और वेलवेट एस्टिवेशन। अब क्वेश्चन आता है परसिस्टेंट कैलिक्स कहाँ मिलता है? Persistent calyx found in which family? तो कौन सी फैमिली हमें मिलेगा? सोलेनेसी में। कोरोला पाँच है, यूनाइटेड है और वेलवेट एस्टिवेशन है, ठीक है। एंड्रोशियम की बात करें, फाइव स्टेमन है और एपिपेटलस है। गाइनोशियम बायकार्पलरी है, सिनकार्पस है, सुपीरियर ओवरी है, बायोलोक्यूलर है, placenta swollen with many ovules. ये गाइनोशियम की कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई कि बायकार्पलरी होगी, सिनकार्पस होगी, सुपीरियर होगी, बायोलोक्यूलर होगी। नाउ फ्रूट्स, फ्रूट्स क्या है इसका? बेरी और कैप्सूल। सीड्स मैनी हो सकते हैं और एंडोस्पर्मस होते हैं। एंडोस्पर्म वहाँ पे मिलेगा, पूरा कंज्यूम नहीं होगा। फ्लोरल फॉर्मूला क्या है इसका? ये प्लस साइन क्या दिखाता है? एक्टिनोमॉर्फिक, बायसेक्सुअल, कैलिक्स पाँच फ्यूज, कोरोला पाँच फ्यूज, एंड्रोशियम पाँच अनफ्यूज, कैलिक्स और एंड्रोशियम में क्या है? एडेशन है। तभी बोला गया था कैसे एंड्रोशियम है? एपिपेटलस। गाइनोशियम सुपीरियर ओवरी है और क्या है वो?
बाइकार्पलरी है हमारी और सिनकार्पस मतलब फ्यूज्ड है, तो यही दिखा रहा है। नाउ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या क्या एग्जाम्पल हैं इसके अंदर आते हैं। सोर्सेज ऑफ फूड में टोमेटो, ब्रिंजल, पोटैटो, जिसे हम बोलते हैं बैगन आलू की सब्जी। अब बैगन है तो ब्रिंजल, आलू भी आएगा उसमें, सब्जी है, सब्जी में टमाटर भी डालते हैं, मिर्ची भी डालते हैं। तो टोमेटो, ब्रिंजल, पोटैटो, चिली, ये सब क्या है इसके एग्जाम्पल। मेडिसिन में आता है बेलाडोना, अश्वगंधा, फ्यूमिगेटरी में आता है टोबैको, ऑर्नामेंटल में आता है हमारा पिट्यूना। तो ऐसे पूछा जाता है ऑर्नामेंटल, वो बताओ एग्जाम्पल, सोलेनेसी फैमिली का क्वेश्चन दे देगा तो पिट्यूना। ऐसे ही पूछा जाता है मेडिसिनल प्लांट्स कौन से हैं तो बेलाडोना, अश्वगंधा। तो इसमें इंपॉर्टेंट है इसके एग्जाम्पल्स। ये इसका फ्लोरल फॉर्मूला, आधी चीज़ें तो फ्लोरल फॉर्मूला से याद हो जाती हैं, बस हमें क्या देखनी होती है इसकी एस्टिवेशन वगैरह देखनी होती है, लीफ कैसे मिल रही है और इन्फ्लोरेसेंस क्या है, ये सब देखना होता है। नाउ लिलिएसी, लिलिएसी को कॉमनली कहा जाता है lily family, is a characteristic representative of monocotyledonous plant. क्या है ये? मोनोकॉट है, ठीक है। It is distributed world wide, पूरे वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब इसका वेजिटेटिव क्या है? पेरिनियल हर्ब है, जिसके पास अंडरग्राउंड बल्ब, कॉम्स और राइजोम्स ये देखने मिलते हैं अंडरग्राउंड में, ठीक है। इसके रूट्स में तो बल्ब मिलेगा। बल्ब के एग्जाम्पल क्या होता है, जैसे ऑनियन एंड गार्लिक, ये इसके बल्ब के एग्जाम्पल्स हो गए। राइजोम देखने मिलता है ये सब। तो लीव्स कैसी होती है? Mostly basal, alternate, linear, exstipulate with parallel venation. कैसी है? एक्स स्टिपुलेट है और साथ में इसके पास पैरेलल वेनेशन मिलेगी। अब मोनोकॉट है, मोनोकॉट में कैसी वेनेशन मिलती है? पैरेलल ही मिलती है। इन्फ्लोरेसेंस कैसा होगा? सोलिटरी होगा, साइमोज होगा। Often umbellate structures, umbellate structures मिलते हैं, कुछ ऐसे बोल सकते हो, ऐसे टाइप स्ट्रक्चर्स मिलते हैं, अम्बलेट टाइप ऑनियन में देखने मिलता है ये। फ्लावर कैसा होगा? बायसेक्सुअल, एक्टिनोमॉर्फिक, एक्टिनोमॉर्फिक मतलब प्लस। पेरियंथ, अब पेरियंथ क्यों बोला गया? क्योंकि हमने पढ़ा था लिली में कौन सी कंडीशन मिलती है, पेरियंथ वाली, जहाँ पे कैलिक्स और कोरोला में डिफ्रेंशिएशन नहीं होता, दैट इज पेरियंथ कंडीशन। तो टेपल, टेपल क्या है? Six, three plus three, often united into tube, united भी होती है एक ट्यूब के फॉर्म में, और वेलवेट एस्टिवेशन है यहाँ पे। एंड्रोशियम स्टेमन सिक्स है, थ्री प्लस थ्री, एपिपेटेलस है। गाइनोशियम ट्राइकार्पलरी, देखो सबसे पहले पढ़ी हमने फेबेसी, वो थी मोनोकार्पलरी, फिर पढ़ी सोलेनेसी, वो थी बाइकार्पलरी, अब हम पढ़े लिलिएसी, वो है ट्राइकार्पलरी। तो वन टू थ्री ऐसे याद कर सकते हैं। याद करने के तरीका, सिनकार्पस फ्यूज्ड होगी, सुपीरियर होगी, ट्राइलोकुलर होगी और बहुत सारी ओव्यूल होंगी। कैसी प्लासेंटेशन मिलेगी यहाँ पे? एक्साइल प्लासेंटेशन। फ्रूट है इसका कैप्सूल, रेयरली बेरी, सीड एंडोस्पर्मस है, हमने पढ़ा ही था मोनोकॉट में बचा रहता है एंडोस्पर्मस, और हम पढ़ के आए क्या दिखा रहा है वो मोनोकॉटिलेडनस प्लांट है। फ्लोरल फॉर्म देखो ब्रैक्टेड, ब्रैक्टेड कंडीशन मिलेगी, एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री मिलेगी, रेडियल सिमेट्री, बायसेक्सुअल है, पेरियंथ टेपल, ओ सॉरी टेपल्स बोलते हैं, थ्री प्लस थ्री मतलब यहाँ पे सेपल्स और पेटल्स में डिफ्रेंशिएशन नहीं है, इसलिए यहाँ पे पेरियंथ कंडीशन है, और जिसे कहा गया है टेपल, वो थ्री प्लस थ्री में है और फ्यूज़ है। फिर है इधर एंड्रोशियम, वो three plus three free gynoecium है हमारी, ट्राइकार्पलरी सुपीरियर ओवरी और फ्यूज्ड है, जिसके लिए इसको ब्रैकेट में बंद किया गया, दिखा रहा है सिनकार्पस कंडीशन। अब इसके एग्जाम्पल क्या क्या हैं, गुड गुड ऑर्नामेंटल में आता है ट्यूलिप और ग्लोरियोसा, मेडिसिन में आता है एलॉय, वेजिटेबल में आ गई एस्पैरेगस, और कॉल्की के अंदर क्या आता है कॉल्कियम ऑटोमिनल, जिसे हम उसमें पढ़ते हैं सेल साइकिल और सेल डिवीजन में, पॉलीप्लॉइडी कराने में ये हेल्प करता है हमारी कॉल्चिसिन। तो कौन सी फैमिली है ये, हमारी लिलिएसी फैमिली। अब हमें ये याद रखना है, इसके फ्लोरल डायग्राम, फ्लोरल डाय, इसका डायग्राम याद रखना है, फ्लोरल फॉर्मूला याद रखना है। अब हम ऐसे याद रख सकते हैं, जैसे हमारी जितनी भी ओवरी है इसमें सारी सुपीरियर ओवरी हैं। पहली वाली फेबेसी, वहाँ वन है, दूसरी वाली सोलिनेसी वहाँ टू है, तीसरी वाली क्या है हमारी लिलिएसी वो थ्री है। अब जो पहली वाली थी वहाँ फ्यूज़ कंडीशन नहीं थी तो खाली वन, सेकंड है सोलिनेसी वहाँ फ्यूज़ कंडीशन थी तो दो आएगा ब्रैकेट में आ जाएगा, और लिलिएसी में भी फ्यूज़ कंडीशन है वहाँ थ्री, वो भी ब्रैकेट में आ जाएगा। अब ये क्या दिखा रहे हैं कि वो क्या है वहाँ पे मोनोकार्पलरी है, ये बायकार्पलरी है, ये ट्राई कार्पलरी है, तो ये दिखा रहे हैं कि कितने कार्पल हैं। ये हमें याद हो गया ऐसे। फिर हम इन्फ्लोरेसेंस याद करेंगे, कहाँ क्या मिली थी, कौन सी इन्फ्लोरेसेंस मिलेगी, कैसी लीव्स हैं, वेजिटेटिव कैरेक्टर क्या है, और ज़्यादातर चीज़ें फ्लोरल फॉर्मूला से सब याद हो जाती हैं। अब इसका हम देखते हैं ऊपर फ्लोरल डायग्राम कैसे है। देखो किसका दिया है, एलियम सीपा, ऑनियन का दिया ना, मैंने कहा था बल्ब कहाँ देखने मिला, यहाँ पे रूट में नीचे, तो ये क्या है बल्ब, ये उसका प्लांट, ये उसकी इन्फ्लोरेसेंस। अब जैसे इसका फ्लावर है ना, इसी को कुछ बोलते हैं ऐसे अम्बिलिकेट स्ट्रक्चर टाइप, ठीक है। और ये क्या है इसका फ्लोरल डायग्राम। देखो क्या थे, थ्री प्लस थ्री थे, अभी हमने देखा था टेपल्स जिसे हम बोल रहे थे पेरेंट, तीन और तीन, ठीक है। और ये क्या है फिर एंड्रोशियम क्या है, एक दो तीन ऐसे, फिर एक दो तीन ऐसे, ये एंड्रोशियम दिखा दिया इन्होंने, ये इसकी मदर एक्सिस की रिप्रेजेंटेशन दिखा दी, और ये इसकी क्या दिखा दी, प्लासेंटेशन। अब देखो कैसे दिख रही है, टोमेटो लाइक दिख रही है ना, तो कौन सी प्लासेंटेशन है ये, एक्साइल प्लासेंटेशन। तो ये है हमारा लिलिएसी का डायग्राम, ये इसके सारे रिप्रेजेंट किए गए थे, और इसका एग्जाम्पल है एलियम सीपा का। तो एक एग्जाम्पल और ऐड हो गया, क्या होता है एलियम सीपा। एलियम सीपा किसके अंदर आता है, लिलिएसी फैमिली के अंदर ही आता है। तो यहाँ पे हमारी ये प्लासेंटेशन कंप्लीट हो गई, सॉरी फैमिलीज हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो गई हैं। अब हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट चैप्टर। अब इसके सारे एग्जाम्पल्स अच्छे से पढ़ लेना, रिवाइज करना, जितना रिवाइज करोगे उतने अच्छे से फॉर्मूलाज याद होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.